Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. I hope you are doing well. Guys, आप लोगों ने या तो NET Qualify कर लिया है या तो jrf क्वालिफाई कर लिया या फिर कुछ भी क्वालिफाई नहीं किया है। ये तीन कैटेगरी हैं। अगर net jrf क्वालिफाई हो गया तो अब आगे क्या करना है? कई बार क्या होता है कि हमने एग्जाम तो क्रैक कर लिया होता है लेकिन आगे क्या करना है कोई गाइडेंस देने वाला नहीं होता है। नेट पास कर लिया तो अब आगे कैसे अप्लाई करें असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, गवर्नमेंट पोस्ट कब आती है, गवर्नमेंट कॉलेजेस में किस तरीके से अप्लाई करना होता है, प्राइवेट सेक्टर में किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, चाहे प्राइवेट कॉलेज हो प्राइवेट यूनिवर्सिटी हो, वहाँ पे कैसे अप्लाई करेंगे, कितनी सैलरी रहती है, और इसके अलावा अगर आपने net jrf क्रैक नहीं किया तो अब क्या करें। तो गाइज इस कंप्लीट चीज़ों को लेकर के आज की इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको हर चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए। और मैंने आपको बताया था कि मैं अपने इस प्लेटफॉर्म पर असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भी रिसेंट वैकेंसीज निकल के आ रही हैं उससे रिलेटेड अपडेट देता रहूँगा। सो मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस के सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। ओके, तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे नेट वालों की, फिर बात करेंगे jrf वालों की, फिर बात करेंगे जिन्होंने क्वालिफाई नहीं किया है। जिसने NET Qualify कर लिया है या फिर jrf क्वालिफाई कर लिया है, आप सभी लोग एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर जॉब के लिए। अब अगर नेट पास कर लिया है तो या तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए ट्राई करो, अप्लाई करना स्टार्ट कर दो, या फिर पीएचडी के एंट्रेंस की तैयारी करो, because net के बाद भी आपको पीएचडी एंट्रेंस देना होता है, या फिर आप jrf की तैयारी कंटिन्यू रखो। मैक्सिमम स्टूडेंट्स jrf करने की सोचते हैं because jrf करने का ये एडवांटेज मिलता है कि आपको स्कॉलरशिप मिलना स्टार्ट हो जाती है। फोर्टी थाउजेंड के आसपास आपको स्कॉलरशिप पर मंथ मिलना स्टार्ट हो जाती है एक बार आपका jrf क्वालिफाई हो जाता है और आप पीएचडी में एडमिशन ले लेते हो तो तो ये आपको काफ़ी बड़ा एडवांटेज मिलता है। तो अगर आपने केवल NET Qualify किया है तो ऐसे में आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए jrf के लिए। jrf क्वालिफाई हो जाएगा तो उस केस में आपको स्कॉलरशिप भी मिलती है, प्लस असिस्टेंट प्रोफेसर जॉब में भी आपको प्रेफरेंस दी जाती है जब आप इंटरव्यू देने जाते हो। अगर आप पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हो तो ऐसे में आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। एंट्रेंस एग्जाम देने के बाद आपका इंटरव्यू होगा, then उसके बाद आपका एडमिशन हो जाएगा पीएचडी में। ये बात करी हमने नेट वालों की। अब हम बात करेंगे jrf वालों की। तो गाइस देखो, jrf अगर आपका हो गया है तो दो रास्ते हैं, या तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए ट्राई करो, क्योंकि करना ही है, अप्लाई करो हर जगह, चाहे गवर्नमेंट सेक्टर हो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो। इसके अलावा आपको पीएचडी के लिए ट्राई करना है, जल्दी से जल्दी ट्राई करना है। वैसे jrf की जो वैलिडिटी है वो थ्री इयर्स की कर दी है गवर्नमेंट ने, अभी पहले टू ईयर की थी बट यूजीसी ने लास्ट ईयर ही इसको थ्री ईयर की कर दी है। अभी जो थ्री ईयर की वैलिडिटी करी है इसका क्या एडवांटेज है? इसका एडवांटेज ये है कि विद इन थ्री ईयर आपको पीएचडी में एडमिशन लेना पड़ेगा। अगर ये तीनों ईयर आपने वेस्ट कर दिए, और ये जो डेट है एक्सपायरी डेट jrf की वो आपके सर्टिफिकेट पे मेंशन होगी, सर्टिफिकेट भी जल्दी ही आपको रिसीव हो जाएगा। तो उस विद इन थ्री ईयर आपको एडमिशन लेना होगा। अगर आप उस विद इन थ्री ईयर एडमिशन नहीं ले पाए तो आपका jrf सर्टिफिकेट खराब हो जाएगा। और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आप हमेशा एलिजिबल रहेंगे, आप हमेशा ही इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब गवर्नमेंट में गवर्नमेंट जो कॉलेजेस हैं वहाँ पे कैसे अप्लाई करेंगे, प्राइवेट के लिए कैसे अप्लाई करेंगे, उसके बारे में भी बात करेंगे हम। इससे पहले हम बात कर लेते हैं जिनका net jrf क्वालिफाई नहीं हुआ है।
तो जिनका net jrf क्वालिफाई नहीं हुआ है, इसमें तो आपको सोचना ही नहीं है, आपको क्या करना है, दोबारा से तैयारी करनी है, दोबारा से नेट और और इनफैक्ट आपको जेआरएफ को टारगेट लेके चलना है कि जेआरएफ क्रैक करना है। अगर जेआरएफ क्रैक हो जाएगा तो बहुत सारे एडवांटेज ही एडवांटेज है। तो अपकमिंग जो जो एग्जाम होने वाला है जून में, उसकी तैयारी अभी से करना स्टार्ट करो। स्टार्टिंग से पढ़ोगे तो कंप्लीट जो आपका सिलेबस वो टाइम से फिनिश कर पाओगे, मल्टीपल टाइम रिवीजन कर पाओगे और प्रैक्टिस कर पाओगे। स्टार्टिंग में स्टार्टिंग से प्रिपरेशन करने का यही यही एडवांटेज मिलता है, स्पेशली जिनका नेट भी क्रैक हो चुका है। अगर आप जेआरएफ क्रैक करना चाहते हो तो आपको स्टार्टिंग से ही स्टडी करनी चाहिए, जिससे आप मल्टीपल टाइम रिवीजन कर पाएँ। मल्टीपल टाइम रिवीजन होगी तो एग्जाम आपका जल्दी ही अपकमिंग सेशन में ही क्रैक हो जाएगा। तो गाइस ये हमने बात करी net jrf सभी के लिए। अब हम बात करेंगे कि किस तरीके से आपको अप्लाई करना है private college and government colleges में। देखिए गाइस, प्राइवेट कॉलेज हो गया और गवर्नमेंट हो गया, दो सेक्टर है। अब देखो प्राइवेट में क्या है, अभी फॉरेन सेक्टर भी आने वाला है, अभी आया नहीं इंडिया में, मतलब फॉरेन यूनिवर्सिटीज भी इंडिया में खुलने वाली बहुत जल्दी। अभी क्या है कि प्राइवेट में कब वैकेंसी आती है, कहाँ से पता चलेगा, इसके बारे में चीज़ें हमें पता नहीं चल पाती हैं, जिसकी वजह से हम प्राइवेट में अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो प्राइवेट कॉलेज में किस तरीके से अप्लाई करें, इसके ऊपर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। वैसे मैं एक अपकमिंग डेज में अगले दो चार दिन में ही मैं इसके ऊपर एक वीडियो और बना दूंगा कि प्राइवेट कॉलेज में किस तरीके से आप अप्लाई करें, कैसे अप्रोच करें प्राइवेट कॉलेजेस में, ताकि आपकी जो जॉब है वो लग जाए। क्योंकि गवर्नमेंट में क्या होता है, गवर्नमेंट में लिमिटेड सीटें होती हैं, पहली चीज़ तो ये, फिर वैकेंसीज भी काफ़ी टाइम में आती हैं। सेकंड थिंग कि गवर्नमेंट में होने के लिए या तो आपको एग्जाम देना पड़ेगा, अगर आप स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस में लेना चाहते हो तो एग्जाम देना पड़ेगा, इंटरव्यू होगा। अगर आप यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करना चाहते हो तो वहाँ पर डायरेक्टली इंटरव्यू होता है। तो ऐसे में वहाँ पर इन चीज़ों को फेस करना पड़ेगा। प्राइवेट में क्या है कि कोई एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्टली आपका इंटरव्यू होगा, वहाँ पर पास होगा तो आपकी जॉब लग जाएगी। तो जब तक गवर्नमेंट नहीं लगती तब तक आप प्राइवेट में ट्राई कर सकते हो, एटलीस्ट आप आपका एक करियर जो वो स्टार्ट हो जाएगा, देन उसके बाद आप स्विच कर सकते हो बाद में गवर्नमेंट की तरफ, है ना। तो प्राइवेट में कैसे अप्लाई करें, इसके ऊपर मैं जल्दी ही वीडियो लेके आऊँगा एक से दो दिन में, ताकि आपको उसके बारे में भी चीज़ें अच्छे से पता चल जाए। अच्छा, गवर्नमेंट सेक्टर में गवर्नमेंट कॉलेजेस या फिर यूनिवर्सिटीज़ में जो भी वैकेंसीज आने वाली हैं, इससे रिलेटेड मैं आपको वीडियोस बना के अपडेट देता रहूँगा अपने इसी चैनल पे। सो मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि कोई भी अपडेट अगर मैं दूं, कोई वैकेंसी निकल के आए किसी स्टेट से, तो आपसे वो जो वाली जो नोटिफिकेशन जो जो नोटिफिकेशन हो वीडियो का, वो गलती से भी मिस ना हो। आप देखो गाइस, अगर आप ugc net की तैयारी कर रहे हो जून 2024 के लिए, तो ऐसे में अभी आप यहाँ पर ऑफर चला है, Republic Day offer, flat 50% पहले से ऑफ था, एक्स्ट्रा 20% डिस्काउंट आपको देखने को मिल रहा है। सिंपली कूपन कोड का अप्लाई करना है, फ्लैट 20 बिफोर बाय ऑप्शन। ये आज रा, रात मिडनाइट तक ऑफर है और इसके लिए सिंपली आपको एग्जाम मेंटर ऐप इंस्टॉल करनी है फ्रॉम गूगल प्ले स्टोर, और वहाँ पर ये जो ऑफर आपको अवेलेबल हो जाएगा। सो आप इस ऑफर को अवेल कर सकते हो। अच्छा, कोर्स में क्या कुछ मिलेगा मैं आपको ये चीज़ एक्सप्लेन कर देता हूँ। कोर्स के अंदर आपको paper one commerce, management and political science, ये कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे। कंप्लीट कंटेंट बाइलिंगुअल होगा, इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम दोनों में। एनटीए क्वेश्चन आस्किंग पैटर्न चीज़ों को हमने कवर किया हुआ है। हंड्रेड मॉक टेस्ट है प्रैक्टिस करने के लिए, पीडीएफ नोट्स है जिनको डाउनलोड करके आप मल्टीपल टाइम रिवीजन कर सकते हो। तो गाइस, इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, आपको simply exam mentor app install करनी फ्रॉम गूगल प्ले स्टोर, और इसको इंस्टॉल करने के बाद अगर आप आईओएस यूजर हैं तो उसका लिंक भी description box and comment box में मिल जाएगा। तो इसको इंस्टॉल करने के बाद आप अपनी तैयारी जो स्टार्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Share this video with all NET aspirants and subscribe for UGC update and assistant professor job updates. Guys, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.